Daily full course free videos के लिए ज्वाइन करिए हमारा TELEGRAM CHANNEL, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दे रखा है। अगर आप daily video, PDF notes, home delivery notes चाहते हैं PAPER 1 PAPER 2 के लिए, तो ज्वाइन करिए हमारा पेड व्हाट्सएप ग्रुप। आपको हमें इस नंबर पे कॉन्टैक्ट व्हाट्सअप करना है, आपको सारी जानकारी यहाँ पे मिल जाएगी। नमस्कार, जय हिंद। आप देख रहे हैं STUDY BHARAT यूट्यूब चैनल। मेरा नाम है AMAN VOHRA। सो फ्रेंड्स, आज हम डिस्कस करेंगे अपना दूसरा लेक्चर, teaching aptitude का दूसरा लेक्चर, जिसका नाम है रोल ऑफ टीचर। सो आपको मैं यहाँ पे बता दूँ कि जो इंग्लिश मीडियम की टाइमिंग है वो आती है सुबह 11 बजे और हिंदी की टाइमिंग है रात को 8 बजे। यानी कि अगर आपका सब्जेक्ट है PAPER 1 और आपका मीडियम है इंग्लिश, तो आप सुबह 11 बजे वीडियो देखिए और हिंदी है तो रात को 8 बजे वीडियो देखिए। बस जैसे वीडियो आएगा आपको देख के साथ साथ लिखते जाना है, अपने नोट्स बनाने हैं जो आपको यहाँ पे स्लाइड पे दिखाई दे रहा है या जो आपको मैं बता रहा हूँ, आपको बस वो लिखते जाना है, आपकी फ्री में तैयारी हो जाएगी, जिससे आपके बढ़िया नोट्स बन जाएंगे। So let's start the lecture. So देखिए, role of teacher, role of teacher का मतलब क्या है, यानी कि जो शिक्षक की भूमिका है, यानी कि जो टीचर है उसका रोल क्या होता है, वो हमारी ज़िंदगी में, हमारी लाइफ में या क्लासरूम में वो कौन सा रोल निभाता है। सो देखिए, पहला यहाँ पे पॉइंट है, the role of a teacher is to inspire, motivate, encourage and educate learner. देखिए यहाँ पे सबसे बड़ी बात है कि टीचर का रोल है क्या। टीचर का रोल है कि जो लर्नर है, लर्नर्स, जैसे मैंने आपको पिछली वीडियो में बताया था कि स्टूडेंट होते हैं स्कूल में, लर्नर होते हैं आम ज़िंदगी में। जैसे आप हैं, आप लर्नर हैं, क्योंकि आपको देखिए आपको एग्ज़ाम देना है UGC NET का, तो इसके बाद आप कोई भी एग्ज़ाम दे सकते हैं। यानी कि आप डिफरेंट डिफरेंट टाइप का एग्ज़ाम देते हैं या आप कुछ ना कुछ सीखते रहते हैं, वो है लर्नर। अब टीचर का देखिए उसमें रोल क्या है, वो बच्चों को इंस्पायर करते हैं, मोटिवेट करते हैं, इनकरेज करते हैं और एजुकेट करते हैं लर्नर को। क्योंकि देखिए इंस्पिरेशन बहुत ज़रूरी है, मोटिवेशन भी देनी पड़ती है। क्योंकि देखिए मान लीजिए कि आप कोई भी चीज़ पढ़ते हैं, अगर आपको वो मुश्किल लगती है तो टीचर आपको इंस्पायर भी करते हैं, आपको एजुकेट भी करते हैं, आपको मोटिवेट भी करते हैं और इनकरेज करते हैं कि आप उसे पहली ही बार में कर लेंगे। जैसे मान लीजिए आपने कितनी बार UGC NET का एग्ज़ाम दिया, आपका क्वालिफाई नहीं हुआ, तो आप, आपके अंदर आपका जो मोराल है वो डाउन हो जाएगा। उसको क्या करेगा कि जो टीचर है वो उसको आपको इनकरेज करेगा कि आप और मेहनत करिए, जिससे आप अच्छे से क्वालिफाई हो जाएंगे। सो ये काम है टीचर का करने के लिए। तो देखिए दूसरी लाइन है यहाँ पे, learners can be of any age and from any background. वही बात आगे देखिए, मैंने आपको बताया था कि जो स्टूडेंट है वो हमेशा स्कूल में होते हैं, लेकिन जो लर्नर है वो कोई भी एज का हो सकता है और वो किसी भी बैकग्राउंड का हो सकता है। बैकग्राउंड का मतलब है वो चाहे पीएचडी होल्डर है, चाहे वो सिंपल ग्रेजुएट है या वो अमीर है गरीब है, कुछ फ़र्क नहीं पड़ता, तो वो किसी भी एज का हो सकता है। मान लीजिए आपकी उम्र उम्र जो है वो थर्टी फाइव ईयर है, फोर्टी ईयर है, आप एक लर्नर है, आप कुछ ना कुछ सीख रहे हैं, यानी कि जो ज़िंदगी भर कुछ ना कुछ सीखता रहे उसे हम लर्नर कहते हैं। तो ये इसको, इसका जो काम है, यानी कि टीचर का क्या काम है, इनको मोटिवेट वगैरह करते रहना। उसके बाद देखिए, teacher plays teachers plays an essential role in education, most especially in the lives of the student they can they teach in the classroom. यानी कि देखिए टीचर यहाँ पे क्या करते हैं, टीचर यहाँ पे एसेंशियल रोल रोल निभाते हैं। एसेंशियल मतलब होता है इंपॉर्टेंट रोल, जिसे हिंदी में अहम भूमिका होती है या आवश्यक भूमिका कहते हैं। यानी कि टीचर यहाँ पे एक इंपॉर्टेंट या एसेंशियल रोल निभाते हैं, किसमें, एजुकेशन में। एजुकेशन में अच्छा रोल निभाते हैं वो, क्योंकि देखिए आमतौर पर क्या है कि जो टीचर है, यानी कि जो टीचर वो क्लास में जैसे वो पढ़ा रहे हैं, तो वो उनका जो पढ़ाने का तरीका है वो उससे काफ़ी अलग होता है। यानी कि जैसी टीचिंग है उनकी वो तो वो करते ही हैं, लेकिन जो स्टूडेंट की जो लाइफ्स है, जो उनकी जो उनका नज़रिया है जीने का या कुछ भी है, तो उसमें वो खासे तौर पर बहुत ज़्यादा उसको इंस्पायर करते हैं। जैसे मान लीजिए कि टीचर क्लास में बच्चों को पढ़ा रहे हैं, ठीक है, तो बच्चे उससे क्या करते हैं, बहुत ज़्यादा प्रभावित हो जाते हैं, ठीक है, बहुत ज़्यादा उनसे वो इफ़ेक्टिव होते हैं कि वो कैसे पढ़ा रहे हैं। इनकी टीचर के पढ़ाने का जो तरीका है वो ऐसा होता है कि स्टूडेंट उसे अच्छे से पढ़ते हैं। जैसे मान लीजिए कि कोई भी किताब है उसमें कोई लेसन है, तो टीचर के ऊपर डिपेंड है कि उसे वो कितनी अच्छे से करवा सकता है। जैसे हिस्ट्री की कोई क्लास है तो टीचर उसे कहानी बता के समझा देंगे तो बच्चों को आसानी से वो समझ में आ जाएगी। यानी कि जो रोल ऑफ टीचर है वो बहुत ही क्या करते हैं कि अहम भूमिका निभाते हैं, ठीक है, इंपॉर्टेंट रोल निभाते हैं। What defines a teacher is his her ability to teach students and positive influence on them. अब देखिए जो भी टीचर बच्चों को पढ़ाते हैं, चाहे वो लड़का है लड़की, कुछ भी जिसको भी पढ़ाते हैं क्लास में, जो स्टूडेंट को पढ़ाते हैं, तो उनका पॉजिटिव इन्फ्लुएंस यानी कि उनका जो पॉजिटिव प्रभाव पड़ता है। यानी कि देखिए मान लीजिए टीचर ने जो भी पढ़ाया तो बच्चों के ऊपर क्या होगा, स्टूडेंट के ऊपर क्या होगा या लर्नर के ऊपर उनका जो पॉजिटिव इन्फ्लुएंस पड़ेगा। पॉजिटिव मतलब उनको ये होगा कि हमारे टीचर ने जो भी पढ़ाया है वही सही है। जैसे मान लीजिए किताब में कई बार क्या होता है कि जो चीज़ें समझ नहीं आती वो टीचर आसानी से समझाते हैं। हालांकि देखिए जब बच्चे वही किताब को पढ़ते हैं तो वो टीचर की बातों को ज़्यादा ध्यान में रखते हैं, ना कि किताब की बातों को, क्योंकि पता है कि ये चीज़ ऐसे ही होगी, तो इसलिए वो टीचर से काफ़ी प्रभावित होते हैं। टीचर का इन्फ्लुएंस जो है वो पॉजिटिव पड़ता है।
तो उसके बाद देखिए यहाँ पे आप इसे साथ साथ नोट्स कर, नोट करते जाइए, नोट्स बनाते जाइए, आपकी यहाँ पे तैयारी अच्छी हो जाएगी। जो स्टूडेंट पेड ग्रुप में ऑलरेडी हैं उनको लिखने की ज़रूरत नहीं है, तो वो उनको ये पीडीएफ नोट्स मिल जाएगा। अगर आप भी व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन करना चाहते हैं पेड के लिए, अगर मान लीजिए आपके पास लिखने का टाइम नहीं है तो आप नोट्स लेना चाहते हैं, तो आप हमें इस नंबर पे कांटेक्ट कर सकते हैं या व्हाट्सएप कर सकते हैं। ये है 9888523440। आपको यहाँ पे अपना नाम लिख के PAPER 1 लिख के सेंड करना है, आपको यहाँ पे पूरा डिटेल शेयर कर दूंगा। सो देखिए यहाँ पे क्या है कि generally the role of a teacher in education goes beyond teaching. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो रोल ऑफ टीचर है वो एजुकेशन में वो काफ़ी परे है टीचिंग से। यानी कि टीचर का ये मतलब नहीं है कि जो किताब में पढ़ाया है, जो लिखा है वही पढ़ाना है। वो क्या करते हैं कि अपनी टीचिंग से काफ़ी कुछ नया जोड़ के बच्चों को आसानी से पढ़ाते हैं। In today's world teaching has different faces and a teacher has to carry out the part of being external parent, counselor, mentor, role model and so on. यानी कि देखिए आज का जो वर्ल्ड है, टुडेज जो वर्ल्ड है, जो आज का, जो आज की दुनिया है, वहाँ पे क्या है कि टीचर, टीचिंग के अलग-अलग फेसेस हैं, टीचर के अलग-अलग फेसेस हैं। अ, मतलब कि यहाँ पे क्या है कि देखिए जो टीचर है वो एक्सटर्नल पेरेंट है। एक्सटर्नल पेरेंट का मतलब क्या है कि जैसे देखिए आपके पेरेंट्स हैं वो घर में रहते हैं, लेकिन जब आप स्कूल में जाते हैं तो टीचर आपके पेरेंट्स के समान ही होते हैं, इसलिए उन्हें एक्सटर्नल पेरेंट कहा जाता है। वो आपके काउंसलर भी हैं, वो आपके मेंटोर भी हैं, वो आपके रोल मॉडल भी हैं। तो यानी कि जो भी आपको दिक्कत आती है पढ़ने में, कुछ भी अगर आपको कुछ बनना है, कोई आपको उनसे सलाह करनी है, कुछ भी करना है आपको, तो आप किसके पास जाएंगे? आप टीचर के पास जाएंगे। तो वो आपके रोल मॉडल भी हो जाएंगे। क्योंकि देखिए जैसे मान लीजिए आपको कोई टीचर अच्छा लगे तो आप उनके जैसा बनना चाहेंगे, तो वो रोल मॉडल हो गए एक तरह से। आप उनके कहे पे चलेंगे, आप मेंटर हो गए। तो ये सारी चीज़ें जो है वो टीचर आज के युग में या टुडेज वर्ल्ड में निभाते हैं। क्योंकि इसके देखिए टीचिंग के बहुत सारे फेसेस हैं। अगर मान लीजिए टीचर क्लास में पढ़ाते हैं तो उनका ये नहीं कि क्लास में उन्होंने पढ़ा दिया बस बात हो गई। अगर आप उनसे कुछ पूछेंगे तो वो आपको सही से गाइड भी कर देंगे। उसके बाद देखिए role of the, roles of the teacher should be part of the culture of good teaching practice. अब देखिए जो टीचर है, जो, अ, ये उन, जो टीचर हैं जिनका रोल है वो गुड टीचिंग प्रैक्टिस का एक, अ, कल्चर है। अब देखिए जैसे कल्चर का मतलब यहाँ पे क्या है, आप सिंपल से यहाँ पे देखिए एक, आ, मतलब समझिए कि यानी कि जो शिक्षक, जो टीचर क्लास में पढ़ाते हैं वो इतना अच्छे से कैसे पढ़ा पाते हैं, क्योंकि देखिए वो उनका एक कल्चर है, उनको पता है कि हमें कैसे पढ़ाना है। यानी कि टीचर ने बच्चों को जैसे पढ़ाया है वो इस हिसाब से बच्चों को पढ़ाते हैं कि ऑटोमेटिकली वो अच्छे से करवा देते हैं। क्योंकि देखिए ये हमारे कल्चर का हिस्सा ही है, क्योंकि टीचर जब आपको कोई चीज़ पढ़ाते हैं तो उनके भी दिमाग में ये बात घूमती है कि जो वो बच्चा पढ़ा रहे हैं क्या वो उसे स्टूडेंट समझ पा रहे हैं कि नहीं। तो इसीलिए ये उनका एक कल्चर बन जाता है गुड टीचिंग का। Great teacher of past have inspired individuals and even whole societies to new and better form of life, to great invention and notable discovery. अब देखिए जो पास्ट के जो टीचर हैं, जैसे पास्ट के जो महान टीचर्स, जो ग्रेट टीचर्स हैं, वो जो रह चुके हैं, ठीक है। अब देखिए उन्होंने, उनके द्वारा क्या है, देखिए जैसे ग्रेट डिस्कवरीज है और जो यहाँ पे इन्वेंशंस हुए हैं, ठीक है, उसके लिए क्या है कि जो इन्वेंशन जिन्होंने की है उसके लिए क्या है, ये बेहतर प्रेरणा साबित हुए। यानी कि देखिए जैसे मान लीजिए कि पुराने समय में ग्रेट टीचर थे, ठीक है, वहाँ पे क्या है कि उनसे पूरी सोसाइटी जो है वो एक आ, कुछ ना कुछ सीखती है। जैसे मान लीजिए कि आप देखते हैं कि कोई टीचर अच्छा है, उनका way of talking, way of life अच्छी है, तो आप उनके जैसे बनना चाहते हैं, तो वो सोसाइटी के ऊपर क्या है एक आ, अच्छा प्रभाव डालती हैं। तो नेक्स्ट है यहाँ पे देखिए कि full form of teacher, teacher की यहाँ पे फुल फॉर्म क्या है, तो देखिए टी से टैलेंटेड, ई से एजुकेटेड, ए ए से एडोरेबल, सी से चार्मिंग, एच से हेल्पफुल और ई से इंकरेजिंग एंड are से रिस्पॉन्सिबल। अब आप देखेंगे इसकी फुल फॉर्म वैसे एक्यूरेट तो यही है, लेकिन अलग अलग जगह पे इसकी अलग अलग फुल फॉर्म हो जाती है। लेकिन देखिए एग्जाम में आएगा नहीं, ये आपको मैंने वैसे ही बताया है। तो आप देखिए एक टीचर में ये सारी चीज़ें होती हैं, वो टैलेंटेड भी है, वो एजुकेटेड भी है, वो एडोरेबल भी है, वो चार्मिंग भी है, वो हेल्पफुल भी है, इंकरेजिंग भी है और रिस्पॉन्सिबल भी है। सबसे बड़ी ये बात है रिस्पॉन्सिबल होना। रिस्पॉन्सिबिलिटी का मतलब है कि आपका जो सिलेबस है वो टाइम के अकॉर्डिंग करवाना और आपको सही सही सारी चीज़ों की जानकारी देना। सो नेक्स्ट है देखिए यहाँ पे role of teacher in teaching. अभी हमने अभी तक देखा है कि रोल ऑफ टीचर क्या है, वो हर जगह पे हो सकता है, लेकिन टीचिंग में उनका मेन रोल क्या होता है। देखिए सबसे पहली बात है कि शेयरिंग नॉलेज। तो देखिए शेयरिंग नॉलेज सबसे बड़ी बात है कि टीचर जो है वो अपनी नॉलेज को शेयर करते हैं। जैसे देखिए मैं आपको यहाँ पे चीज़ें पढ़ के बता रहा हूँ, साथ में आपको मैं समझा भी रहा हूँ, तो मैं आपसे क्या कर रहा हूँ, आपसे मैं नॉलेज को शेयर कर रहा हूँ। तो टीचर का काम क्या होता है, नॉलेज को शेयर करना। जैसे क्लास में बच्चे बच्चे को टीचर पढ़ाते हैं, स्टूडेंट को पढ़ाते हैं या लर्नर को पढ़ाते हैं, तो वो क्या करते हैं, वो अपनी नॉलेज को शेयर करते हैं। जो उनके दिमाग में नॉलेज होती है वो उनको ही डिफाइन करते हैं, उनको ही शेयर करते हैं कि ताकि बच्चे उनकी बातों को अच्छे से समझ लें।
सो देखिए, first thing first, the primary duty of a teacher is to impart knowledge and that comes from teaching. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि उनका जो पहला, इनकी जो फर्स्ट यहाँ पे उनकी जो थिंग है वो क्या है उनका, देखिए सबसे पहली ड्यूटी है कि नॉलेज को इम्पार्ट नॉलेज, यानी कि नॉलेज को देना, एंड कम्स फ्रॉम टीचिंग, यानी कि जो देखिए टीचिंग से प्राइमरी ड्यूटी उनकी ये कि नॉलेज को शेयर करना, ठीक है, नॉलेज को देना बच्चों को जो कि टीचिंग के द्वारा आती है। यानी कि टीचर अपनी जो नॉलेज को शेयर कैसे करेंगे, वो करेंगे टीचिंग के ज़रिए। Teaching usually entails following a specific curriculum and ensuring that the students understand what is being taught. अब देखें यहाँ पे क्या होता है कि जो टीचिंग है वो यूजुअली एक स्पेशल करिकुलम होता है। स्पेशल करिकुलम मतलब स्पेसिफिक करिकुलम मतलब होता है यहाँ पे जैसे आपका UGC NET का सिलेबस है तो उसमें जो चीज़ें आपको दी गई हैं टीचर उनको ही फॉलो करते हैं। यानी कि देखिए जैसे मैं आपको teaching aptitude पढ़ा रहा हूँ, आपके सिलेबस में ये सारी चीज़ें हैं, इसीलिए मैं उसी स्पेसिफिक करिकुलम को फॉलो कर रहा हूँ। यानी कि स्कूल में, कॉलेज में कहीं पे जो टीचिंग दी जाती है वो एक ख़ास सिलेबस को कवर करते हैं कि ताकि स्टूडेंट अच्छे से समझ पाएँ कि क्या पढ़ाया जा रहा है। जैसे मान लीजिए आपको पता है कि आपके UGC NET paper 1 में टीचिंग है, रिसर्च है, 10 यूनिट है, तो आपको पता नहीं करना कैसे है। लेकिन वही जैसे आप ये वीडियो देख रहे हैं तो आपको पहले मान लीजिए अगर ये चीज़ नहीं आती तो अब आप ये चीज़ आसानी से कर रहे हैं, तो इससे क्या होगा, आप उस चीज़ को समझ पाएंगे। यानी कि जो सिलेबस है बच्चों को समझ नहीं आएगा तो टीचर क्या करते हैं, उस सिलेबस को पकड़ के उसको कवर करते हैं कि ताकि बच्चे उसे आसानी से समझ पाएँ। It is from this role that all other roles of a teacher originates from, because if a teacher fails in carrying out his her basic respons-, uh, responsibility to impart knowledge, then it might be difficult to have any other form of influence on the child. अब देखिए ये सबसे, अ, ये जो रोल है टीचिंग का, तो इससे बहुत सारी चीज़ें निकलती हैं। यानी कि देखिए जो टीचर है मान लीजिए पढ़ा रहे हैं तो उससे क्या होता है, बच्चों पे पॉजिटिव इफेक्ट पड़ता है। अगर टीचर मान लीजिए कहीं पे फेल हो जाए, अगर वो सही नॉलेज देने में या किसी भी तरीके से जो उसकी रिस्पॉन्सिबिलिटी है टीचर की, अगर वो उसमें फेल हो जाते हैं तो वो बच्चों पर अपना प्रभाव नहीं डालते या बहुत मुश्किल हो जाता है बच्चों पर प्रभाव डालना। मान लीजिए आपको कोई टीचर पढ़ा रहे हैं तो आपको पहली ही बार में वो गलत पढ़ा दे, अगली बार में चाहे वो आपको सही पढ़ाए, लेकिन फिर भी स्टूडेंट के ऊपर वो इतना इन्फ्लुएंस या इतना इफेक्ट नहीं पड़ता। तो इसलिए टीचर को पहले ही सब कुछ देख के चलना पड़ता है। नेक्स्ट है रोल मॉडलिंग। अब देखिए टीचर जो है वो रोल मॉडलिंग भी अपनाते हैं। देखिए बहुत सारे स्टूडेंट हैं टीचर को अपना रोल मॉडल मानते हैं, वो उनके जैसा बनना चाहते हैं।
तो देखिए सबसे पहले यहाँ पे जो पॉइंट है वो है although teachers do not see themselves as role models the truth is they actually are. देखिए जो टीचर्स हैं वो एक्चुअल में अपने आप को रोल मॉडल नहीं मानते, रोल मॉडल के रूप में नहीं देखते, लेकिन यह ट्रुथ है, यह सच्चाई है कि वो एक्चुअली रोल मॉडल होते हैं। यानी कि बहुत सारे टीचर देखिए ऐसा है कि वो अपने आप को कभी रोल मॉडल मानते नहीं हैं, लेकिन एक्चुअली वो होते हैं। The amount of time students spend with teacher, teachers each day or week makes it responsible for them to have a certain level of influence on the student. अब देखिए कि जो स्टूडेंट्स हैं वो अपने टीचर के साथ बहुत सारा जो टाइम जो स्पेंड करते हैं, ठीक है, चाहे वो डेली हो चाहे वो वीकली हो, वो उनके साथ अपना टाइम स्पेंड करते हैं। वो जितना भी टाइम स्पेंड उनके साथ करते हैं तो उस टाइम पे क्या होता है कि जो टीचर जो है वो स्टूडेंट के ऊपर एक अपना अच्छा इन्फ्लुएंस डालते हैं, अच्छा प्रभाव डालते हैं। यानी कि जितना टाइम स्टूडेंट जो है वो टीचर के साथ बिताते हैं, चाहे वीकली हो चाहे डेली हो, तो उससे क्या होता है कि एक लेवल ऐसा आता है जब स्टूडेंट के ऊपर प्रभाव टीचर का पड़ता है या इन्फ्लुएंस उसके ऊपर पड़ता है। Teachers don't only impart knowledge but they also help the character building as well. अब देखिए टीचर का काम ओनली यहाँ पे नॉलेज को इम्पार्ट करना नहीं है, यानी कि नॉलेज को देना नहीं है, बट एक्चुअली क्या करते हैं वो करेक्टर बिल्ड कर रहे हैं सोसाइटी के लिए। करेक्टर बिल्ड का मतलब है, जैसे मान लीजिए कि वो बच्चों के साथ में क्या करते हैं, स्टूडेंट को अच्छी अच्छी बातें सिखाते हैं। वो कहते हैं कि हमें सोसाइटी में रहने के लिए एक अच्छा नागरिक बनना चाहिए, एक जो ज़िम्मेदार जिसे हम सिटीजन कहते हैं वो बनना चाहिए, रिस्पॉन्सिबल सिटीजन बनना चाहिए, ठीक है। तो वो एक जो करेक्टर बिल्डिंग करते हैं कि ताकि बच्चे आगे जाके जो वो बनना चाहते हैं वो बन सके और जो सोसाइटी है वहाँ पे कैसे रह सकते हैं या रह, रहने लायक बन जाए। अब देखिए जो भी चीज़ें हैं नॉलेज के अलावा वो उनको सब कुछ यहाँ पे सिखाते हैं कि ताकि वो जो कंट्री है, जो हमारी जो देश है हमारा, उसकी तरक्की में आगे आ सके। It is now down to the teacher to make his to make this influence positive और नेगेटिव। अब देखिए यहाँ पे क्या है कि जो यहाँ पे जो इन्फ्लुएंस है, यानी कि जो स्टूडेंट के ऊपर जो प्रभाव डालना है, यानी कि वो पॉजिटिव होता है या नेगेटिव होता है, ये टीचर के ऊपर डिपेंड है। यानी कि टीचर के ऊपर डिपेंड होता है कि वो बच्चों के ऊपर अपना पॉजिटिव इफेक्ट डाले या नेगेटिव इफेक्ट डाले। Being a teacher goes beyond just teaching. According to this curriculum it is about grooming in the child. अब देखिए यहाँ पे क्या है कि टीचर होने के लिए देखिए, जैसे कोई टीचर है तो वो टीचर क्या करते हैं, करिकुलम को पकड़ के उसके अनुसार क्या करते हैं, आगे बच्चे, आगे बच्चों को पढ़ाते जाते हैं। यानी कि जो सिलेबस है उनको दिया गया टीचर को, वो उनको आगे पढ़ाते जाते हैं, पढ़ाते जाते हैं कि ताकि बच्चों का जो सिलेबस भी ख़त्म हो जाए और बच्चों को जो सिलेबस है वो आ भी जाए। यानी कि बच्चों का सिलेबस ख़त्म करने के लिए टीचर उसी सिलेबस को कंटिन्यू रखे, रखते हैं। जैसे ये देखिए, अभी हमने क्लास स्टार्ट किया है, ये हम जून तक चलाएंगे कि ताकि आपका पूरा सिलेबस भी हो जाए, आपकी पूरी प्रैक्टिस भी हो जाए। सो नेक्स्ट है यहाँ पे देखिए, some important role of teacher in teaching. अब देखिए कुछ और एक्स्ट्रा रोल है टीचर के जो वो टीचिंग में निभाते हैं, जैसे ऑर्डर को मेंटेन करना, मेंटेन ऑर्डर। मेंटेन ऑर्डर का यहाँ पे देखिए सिंपल सा ये मतलब होता है कि जो उनको ऑर्डर जहाँ पे वो काम करते हैं या जहाँ पे वो पढ़ाते हैं, तो वो जो जो चीज़ें उनको बताई गई होती है वो उनको फॉलो करते हैं। हार्ड वर्किंग, अब देखिए टीचर हार्ड वर्किंग होते हैं। आपको मान लीजिए जैसे मैं एक चीज़ पढ़ा रहा हूँ, ये, ये वाली, इसको तैयार करने के लिए बहुत टाइम लगता है। तो जैसे कॉलेज में या स्कूल में या कहीं पे भी टीचर आपको पढ़ाते हैं तो उनको खुद अपनी अच्छे से तैयारी करनी होती है। वो हार्ड वर्किंग बहुत होते हैं, वो इस तरह से करते हैं कि ताकि कहीं पे कुछ भी कमी ना रह जाए। मोटिवेट स्टूडेंट, अब देखिए वो स्टूडेंट को क्या करते हैं, मोटिवेट करते हैं, प्रेरित करते हैं कि ताकि वो आगे बढ़ सकें। अब देखिए मोटिवेट क्या है कि जैसे मान लीजिए इस बार जो रिज़ल्ट आया है तो उसमें क्या है कि बहुत सारे जैसे स्टूडेंट हैं वो क्वालिफाई नहीं हो पाए, तो कुछ स्टूडेंट का मोराल डाउन हो जाता है, जिससे वो बोलते हैं कि अब हम एग्ज़ाम नहीं देंगे क्योंकि हमारे बस की बात नहीं है। लेकिन टीचर कहते हैं, उनको मोटिवेट करते हैं कि नहीं, आप फिर से एग्ज़ाम दीजिए तो आपका एग्ज़ाम क्वालिफाई हो जाएगा। तो बहुत सारी मोटिवेशन के तरीके हैं, वो आपको एग्जांपल दे देंगे कि देखिए उन्होंने पहली बार में किया, इन्होंने पाँच छः बार एग्ज़ाम दे के क्वालिफाई किया, अगर वो कर सकते हैं तो आप भी कर सकते हैं। तो ये है मोटिवेट स्टूडेंट, उनको फेयर एंड इम्पार्शियल। अब देखिए जो टीचर है वो फेयर और इम्पार्शियल होते हैं, यानी कि वो किसी से पार्शियलिटी नहीं करते, भेदभाव नहीं करते। नेक्स्ट है प्रॉम्प्टली। प्रॉम्प्टली का मतलब यहाँ पे होता है इमीडिएटली, जिसे इंस्टेंटली भी बोलते हैं, एट वंस भी बोलते हैं, तो जिसका हिंदी में मतलब होता है तत्काल या तुरंत। तो यहाँ पे टीचर क्या है, वो तैयार रहते हैं हमेशा हर एक चीज़ के लिए। वो इंस्टेंटली अगर आप उनसे कोई क्वेश्चन पूछेंगे तो आपको उसका इमीडिएटली या इंस्टेंटली या प्रॉम्प्टली आपको उसका जवाब वो दे देंगे। विलिंग टू एक्सपेरिमेंट, अब देखिए विलिंग टू एक्सपेरिमेंट का यहाँ पे सिंपल सा ये मतलब है कि वो हमेशा ही एक्सपेरिमेंट करने के लिए तैयार है। जैसे मान लीजिए कि आपको वो मैथ्स पढ़ा रहे हैं, अगर देखिए कि बहुत ज़्यादा टफ सवाल है तो वो, वो उसे आपको आसानी से पढ़ा देंगे, वो आसान करने के लिए कोई ना कोई तरीका खोज लेंगे। या दूसरी बात ये कि आपको वो ट्रिक्स से करवाएंगे, वो ट्रिक्स आसानी से बना लेते हैं, इसे बोलते हैं विलिंग टू एक्सपेरिमेंट। नेक्स्ट है फ्लेक्सिबल।
फ्लेक्सिबल क्या है कि वो आपकी हर एक बात को जान लेते हैं, हर एक चीज़ को। जैसे फ्लेक्सिबल होता है ना, जैसे मान लीजिए कि चैप्टर बहुत बड़ा है लेकिन आपको वो समझ नहीं आ रहा, वो आपको बता देंगे कि आप ऐसा करिए, यहाँ पे आप सिंपल सिंपल चीज़ को, आपको इंपॉर्टेंट चीज़ को वो टिक कर देंगे कि आपको यही पढ़ना है, यानी कि आपकी वो हर बात को अच्छे से समझ लेते हैं, वो मान लेते हैं। नेक्स्ट है रेयरली एंग्री, वो कभी-कभी गुस्सा भी करते हैं। देखिए ये ज़रूरी भी है, तो अगर आप अच्छे से नहीं पढ़ेंगे तो आप पे वो गुस्सा भी हो जाएंगे, वो रेयरली गुस्सा होते हैं। नेवर इंसल्ट स्टूडेंट, अब देखिए वो छात्रों की या स्टूडेंट की कभी भी इंसल्ट नहीं करते। रिलायबल, रिलायबल होता है कि विश्वसनीय जिसे हिंदी में कहते हैं, यानी कि जो वो चीज़ आपको बताते हैं बच्चों का विश्वास होता है, तो एक ट्रस्ट बन जाता है कि हाँ हमें जो चीज़ टीचर पढ़ा रहे हैं वही चीज़ सही है, वही चीज़ एक्यूरेट है। मेक लेसन इंटरेस्टिंग, अब देखिए वो लेसन को इंटरेस्टिंग बनाएंगे। जैसे मान लीजिए हिस्ट्री का लेक्चर है, आपको बोरिंग लगता है, लेकिन आपको वो कहानी के रूप में, स्टोरी के रूप में समझाएंगे तो आपको वो आसान लगेगा। मैथ्स के सवाल है वो आपको ट्रिक से कराएंगे, आपको आसान लगेंगे। कोई भी ऐसी चीज़ है जिसमें आपका इंटरेस्ट नहीं है लेकिन वो आपको ऐसी चीज़ से करवाएंगे, इस ट्रिक से करवाएंगे कि आपको वो आसान लगने लगेगी। Stretch is the bright student, अब देखिए जो ब्राइट स्टूडेंट है उससे क्या करते हैं, वो स्ट्रेच करते हैं, इनकी जो बढ़िया स्टूडेंट है वो उनकी और ज़्यादा हेल्प करते हैं कि ताकि वो आगे और बढ़ जाए। रोल मॉडलिंग, अब देखिए ये सबसे बड़ी बात है कि टीचर रोल मॉडलिंग करते ही हैं, हमने इसको एक्सप्लेन किया है पिछले पॉइंट में कि वो रोल मॉडल होते हैं। सब बच्चे देखिए कि उनके जैसा बनना चाहते हैं। देखिए मान लीजिए क्लास में पचास स्टूडेंट है, फिफ्टी स्टूडेंट है, लेकिन पाँच तो उनके जैसा बनना चाहेंगे, उनका स्टाइल कॉपी करते हैं वो। गुड कम्युनिकेशन स्किल, अब देखिए गुड कम्युनिकेशन स्किल है, गुड कम्युनिकेशन क्या होता है, कम्युनिकेशन हमेशा ही दो तरफ होता है। जैसे मान लीजिए एक तरफ बच्चे बैठे हैं, स्टूडेंट बैठे हैं क्लास में, दूसरी तरफ टीचर है। अब टीचर जो बच्चों को पढ़ा रहे हैं और बच्चे जो टीचर से पढ़ रहे हैं, तो वापस में क्या हो गया, गुड कम्युनिकेशन, यानी कि जो टीचर ने बच्चों को समझाया, बच्चों ने समझा, अगर उनको कोई डाउट हुआ तो उन्होंने टीचर से पूछ लिया, तो टीचर ने उनका जो प्रॉब्लम है वो सॉल्व कर दिया उसी टाइम, तो वो क्या है, वो गुड कम्युनिकेशन है, यानी कि वो टीचर की बातों पर ध्यान दे रहे हैं स्टूडेंट, और स्टूडेंट भी टीचर की बातों को अच्छे से समझ रहे हैं। नेक्स्ट है कोऑपरेटिव टीचिंग। अब देखिए कोऑपरेटिव टीचिंग क्या है कि आपस में सहयोग करना, जिसे हम कहते हैं ना कोऑपरेटिव टीचर, ठीक है। इसमें क्या होता है कि ये वो सिचुएशन है जिसमें क्लासरूम में दो टीचर होते हैं, तो दो टीचर आपस में मिलके पढ़ाते हैं, उसे बोलते हैं कोऑपरेटिव टीचिंग। अब देखिए क्लासरूम में होती है ये, एक पढ़ाते हैं, एक उन्हें असिस्ट करते हैं, एक पढ़ाते हैं, एक ऑब्जर्व करते हैं वो कैसे पढ़ा रहे हैं।
स्टेशन टीचिंग का यहाँ पे सिंपल सा ये मतलब होता है कि बच्चों को यहाँ पे ग्रुप बना दिया जाता है और जैसे मान लीजिए पाँच छः बच्चों को ग्रुप बना दिया तो वो उनको एक्टिविटी दी जाती है करने के लिए, तो टीचर उनके ऊपर नज़र रखते हैं कि वो क्या कर रहे हैं। तो स्टेशन टीचिंग भी इसके अंदर आता है। अल्टरनेटिव टीचिंग भी इसके अंदर आता है। जैसे मान लीजिए कि बच्चों को कोई चीज़ समझ नहीं आ रही, उन्होंने कोई टास्क दे दिया टीचर ने, तो वो उसको देखते हैं कि वो बच्चे अच्छे से कर पा रहे हैं कि नहीं। अगर वो नहीं कर पाते फिर वो उस टास्क को बदल देते हैं या उसका तरीका बदल देते हैं। तो ये होती है कोऑपरेटिव टीचिंग के अंदर आती है। सो फ्रेंड्स, ये था आज का लेक्चर। अगर आपको लेक्चर अच्छा लगा तो लाइक और शेयर करना मत भूलिए। आप हमारा सब्सक्राइब करिए study Bharat यूट्यूब चैनल कि ताकि आपको इसका नोटिफिकेशन मिले और आप फ्री में तैयारी कर सकें। और साथ में सब्सक्राइब करिए study Bharat 2.0, जिसका लिंक मैंने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दे रखा है, जहां पे आपको प्रैक्टिस सेट करवाया जाएगा PAPER 1 PAPER 2 का। सो, अगर आप पेपर 2 की तैयारी करना चाहते हैं तो आप हमें डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिए गए नंबर पे कॉन्टैक्ट और व्हाट्सअप कर सकते हैं, जिससे आपकी पेपर 2 की कंप्लीट कोचिंग हो जाएगी। So wish you all the best, take care, जय हिंद। जय।